Welcome back friend, दोस्तों नमस्कार। इस वीडियो में बात करने वाले हैं यूपीएसआई कैंडिडेट के लिए 9534 पर आप सभी को पता है रिजल्ट जो है जारी होने वाला है। इसके पहले जो वीडियो बनाए थे ओटीपी से रिलेटेड, ओटीपी, ठीक है, यहाँ पे देखिए वही मैसेज है यहाँ पे जो वायरल हो रहा है। यहाँ पे देखिए चार बज के चौवन मिनट पे आया था शाम को। देखो यहाँ पे आपको, यहाँ पे देखो डेट तो यहाँ पे दिख नहीं रहा है, और बाकी यहाँ पे देखिए जो वायरल हो रहा है यहाँ पे यही सारी चीज़ वायरल हो रही है, अच्छे से पढ़ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, यही आपको दिख रहा है स्क्रीन पे, इसको देख लीजिए, लिखा हुआ है यहाँ पे, यहाँ पे लिखा हुआ है dear applicant you are qualified for DVPST, please verify through the website. यहाँ पे लिखा है पोस्ट देख लीजिए, सब इंस्पेक्टर ब्रैकेट में लिखा हुआ SI, civil police male female platoon commander या sub inspector armed police male and fire service second officer male for, यहाँ पे देखो एफ आई दो हज़ार इक्कीस बाईस लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है U P P R P B, ठीक है। बाकी यहाँ पे सब कुछ सही दिख रहा है। यही मैसेज जो है ग्रुप में बहुत ज़्यादा इसी से रिलेटेड बहुत सारे ग्रुप में टेलीग्राम पे शेयर किया जाए, अच्छे से आप लोग देख सकते हैं। यही कैंडिडेट के पास मैसेज आ रहा है। अब इस सबके पास मैसेज आया है कि नहीं आया है इसको हम प्रूफ नहीं कर सकते हैं, लेकिन हाँ थोड़ा सा आपको वेट करना होगा, कल तक आपको इंतजार करना होगा, सब कुछ क्लियर हो जाएगा, ठीक भैया, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए यही सारी चीज़ें वायरल हो रही। अब यहाँ पे देखने में तो ऐसे लग रहा है जैसे सही है, ठीक है, देखने में तो ऐसे लग रहा है जैसे हंड्रेड परसेंट सही है, लेकिन एक तरफ यहाँ पे एक गलती हमको दिख रही है। एक गलती आप लोग नोटिस किए होंगे, एक गलती दिख रही है यहाँ पे। यहाँ पे देखो आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे यू आर क्वालिफाइड नहीं लिखा है, यहाँ पे लिखा है स्क्रीन पे देखो योर, योर लिखा है, योर, योर आर क्वालिफाइड. तो भैया यहाँ पे थोड़ी सी गलती हमको नज़र आ रही है। बाकी यहाँ पे डेट शो नहीं कर रहा है, ठीक है, सिर्फ टाइमिंग शो कर रहा है यहाँ पे, ये भी सही लग रहा है चार बज के चौवन मिनट, ठीक है। बाकी यहीं से थोड़ा सा मिस्टेक हो रहा है, इसी कारण हंड्रेड परसेंट मतलब फेक भी नहीं कर सकते और हंड्रेड परसेंट इसको सही भी नहीं कर सकते, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है। बाकी ऐसे मैसेज का वायरल होना इसका मतलब क्या हो सकता है, ठीक है। अगर ऐसा कुछ हुआ होगा, अगर चेकिंग हो रही है तो जाहिर सी बात है आपका रिजल्ट जो है जारी होने वाला भैया। जारी होगा कहाँ पे, सरकारी जो वेबसाइट है, यहाँ पे देखो ऑफिशियल जो वेबसाइट है U P P R P B की, रिजल्ट आपका वहीं पे आएगा। बाकी ये सारी चीज़ें जो वायरल हो रही इसको हंड्रेड परसेंट आप लोग सही भी नहीं मान सकते और हंड्रेड परसेंट इसको आप फेक भी नहीं मान सकते, क्योंकि ऐसे मैसेज यहाँ पे लिखा दिख रहा है, ऐसे लग रहा है जैसे देखने में सही है। तो अब इस चीज़ को प्रूव करने के लिए थोड़ा सा आपको इंतजार करना होगा, ठीक है, थोड़ा सा इंतजार कीजिए कल तक, कल तक इंतजार करोगे सारी डाउट जो है क्लियर हो जाएगा कि ये सारी चीज़ें सही है या फिर गलत है। अगर सही होगा तो बहुत से बच्चों का मैसेज भी आएगा, ग्रुप में बहुत सारे मैसेज आएंगे और डेट के साथ भी आपको दिखाऊंगा अगर डेट के साथ मिलेगा तो आपको ज़्यादा यकीन पड़ेगा कि सही है या फिर गलत है। मैसेज कब का है इसमें, क्योंकि डेट नहीं शो कर रहा है, ठीक है। तो ये चार बज के चौवन मिनट अभी का है या फिर चार बज के चौवन मिनट कल का है, तो भैया इसलिए थोड़ा सा प्रूफ नहीं हो पा रहा है और यहाँ पे थोड़ी सी मिस्टेक योर लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे गलती दिख रही है, तो यहाँ पे इसको प्रूफ करने के लिए थोड़ा सा इंतजार कीजिए आप लोग, ठीक है। थोड़ा सा इंतजार करो, कल तक सब कुछ क्लियर हो जाएगा। बाकी आपका रिजल्ट जो है जारी होने वाला है, जारी होगा तो आपका हंड्रेड परसेंट आना ही आना है। होली से पहले हो सके तो आ ही जाएगा आपका रिजल्ट। अगर ये सारी चीज़ें हो इस, सही है, अगर इस जो चीज़ आपको स्क्रीन पे दिख रहा है सही है, तो जाहिर सी बात है होली से पहले आपका रिजल्ट जो है आ जाएगा। देखो कब तक आपका रिजल्ट जो है आता है होली से पहले, लेकिन आने की संभावना जो है इसकी बढ़ गई है। रिजल्ट आपका सरकारी ऑफिशियली साइट पे आएगा, कहाँ पे, भर्ती बोर्ड के ऑफिशियल साइट पे आ जाएगा, ठीक है। बाकी ये देखने में तो सही लग रहा है, लेकिन कल तक इस वेट करो, थोड़ा सा इसको प्रूव करते हैं कि सही है गलत है, सब कुछ डाउट क्लियर करके बताते हैं। देखने में सही लग रहा है, एक तरफ गलत भी लग रहा है, तो भैया वेट करो, थोड़ा सा इंतजार करो, सब कुछ प्रूव करते हैं कल। अगर किसी भी कैंडिडेट के पास अगर ये मैसेज नहीं आया होगा तो डरने वाली बात नहीं है कि आपका सिलेक्शन नहीं हुआ है, ठीक है। अगर टेस्टिंग चल भी रही होगी तो कोई दिक्कत नहीं, टेस्टिंग करने दीजिए, भर्ती बोर्ड का काम है, कुछ भी करें वो, ठीक है। अगर ये वायरल हो रहा है सारी चीज़ें, इसका मतलब है नहीं कि आपका सिलेक्शन नहीं हुआ है, तो निश्चिंत रहो। सिलेक्शन का डिसाइड कब होगा, जब भर्ती बोर्ड के ऑफिशियल साइट पे लिंक आ जाएगा, उस पर क्लिक करोगे, रजिस्ट्रेशन नंबर डालोगे, डेट ऑफ बर्थ डालोगे, उसके बाद लिख के आ जाएगा you are selected, you are not qualified, you are qualified, यही लिख के आएगा, ठीक है। You are qualified लिखेगा तो for D V P S T, you are not qualified D V P S T, यही लिख के आएगा। तो जो क्वालिफाइड कैंडिडेट रहेगा उसका शो कर जाएगा, फिर उसकी आगे प्रक्रिया होगी। रिजल्ट तो आपका आना आना है, बहुत ही जल्द आ जाएगा, किसी भी वक्त हो सके आ जाए, या होली से पहले आपका रिजल्ट तो भैया आना आना है, ठीक है। बाकी ये सारी चीज़ें देख लो, सारी चीज़ें आपको दिख रही है, कुछ यहाँ पे मिस्टेक भी है और यहाँ पे एक मिसिंग ये है, डेट नहीं है यहाँ पे, एक मिसिंग है यहाँ पे, यू यू लिखना चाहिए, यहाँ पे योर लिखा है, तो दो चीज़ मिस्टेक है। बाकी देखो ये सारी चीज़ प्रूफ होंगी। अब यहाँ पे जब तक डेट नहीं होगा, जब तक क्लियरेंस नहीं मिलेगा, तब तक प्रूफ कैसे होगा कि सारी चीज़ सही है। तो कोई भी कैंडिडेट हताश नहीं होगा कि हमारा सिलेक्शन नहीं हुआ है। वेट करो, बहुत ही जल्द आपका रिजल्ट आ जाएगा, उससे आपका पता चल जाएगा कि सिलेक्शन आपका हुआ है कि नहीं हुआ है, ठीक है। इंतजार करिए थोड़ा सा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, धन्यवाद।